महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं। देहरादून में महिला सशक्तिकरण और बाल विकास विभाग की समीक्षा बैठक की गई। मंत्री rekha arya ने अधिकारियों के साथ ये बैठक की, जिसमें पिछले तीन सालों में केंद्र पोषित योजनाओं में बजट खर्च का ब्यौरा तलब किया गया। महिला एवं बाल विकास राज्य मंत्री rekha arya का कहना है कि कम बजट खर्च करने वाले जिलों की जानकारी लगातार मिल रही थी और अब खबर ये कि ऐसे अधिकारियों पर गाज गिर सकती है जिन्होंने बजट कम खर्च किया। आपको बता दें, त्रिवेंद्र सरकार के तीन साल और तीन साल में त्रिवेंद्र सरकार ने वादा किया है कि हर योजना, हर काम का ब्यौरा जनता को दिया जाएगा। एक बुकलेट के जरिए तमाम अपनी उपलब्धियों को, तीन साल की उपलब्धियों को त्रिवेंद्र सरकार बताएगी और उसी को लेकर अब समीक्षा बैठकें लगातार चल रही हैं। महिला सशक्तिकरण एवं बाल विकास विभाग की समीक्षा बैठक हुई और मंत्री rekha arya ने अधिकारियों के साथ ये बैठक की, जिसमें तीन साल में केंद्र पोषित योजनाओं में बजट खर्च का ब्यौरा तलब किया गया। लेकिन हैरानी इस बात की हुई कि बजट खर्च करने वाले जिलों की जानकारी लगातार उन्हें मिल रही थी जो कम बजट खर्च कर रहे थे, और इस बैठक में भी उन्हें मालूम चला कि बजट तो था लेकिन खर्च नहीं कर पाए, कंजूसी दिखाई अधिकारियों ने बजट खर्च करने में। और ये क्यों की गई, कंजूसी क्यों हुई, क्या उससे लाभ मिला विभाग को, या फिर जिस योजना के लिए वो, जिस मद में वो पैसा आया था वहां पर वो खर्च ना हुआ तीन साल में, उसको लेकर लगातार मंत्री rekha arya नजर बनाए हुए हैं। एक बैठक के जरिए उन्होंने जानकारी तो ले ली तमाम जिलों के अधिकारियों से कि आपने इस विभाग में केंद्र पोषित योजनाओं के लिए जो बजट आया था उसका खर्च कितना आप कर पाए, कहां कहां पर आपने खर्च किया, आप बजट बताइए। लेकिन चौंकाने वाली बात यह है कि कम बजट खर्च हुआ है, जिस पर नाराज हुई है मंत्री rekha arya.
मुझे लगता है कि इस समीक्षा बैठक के माध्यम से सभी हमारे तेरह जनपद विभागीय योजनाओं के लिए और गंभीरता दिखाएंगे, चाहे वो नंदा गोरा योजना हो या पोषण अभियान हो या बच्चों के टीएचआर के संदर्भ में हो या गर्भवती महिलाओं को ट्रीटमेंट के संदर्भ में हो, सारी चीज़ें जो है आज समीक्षा करने के द्वारा मैं समझती हूँ कि आने वाले समय में स्थितियों में और बेहतर सुधार किए जा सकें।